भ्रष्टाचार को रोकने के लिए बिहार में लगातार एजेंसियों के द्वारा कार्रवाई की जा रही है। कभी आर्थिक अपराध इकाई, तो कभी स्पेशल विजिलेंस यूनिट, तो कभी निगरानी विभाग भ्रष्ट अधिकारियों के खिलाफ छापेमारी कर रही हैं, उन्हें ट्रैप में पकड़ रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भ्रष्टाचार कम होने का नाम नहीं ले रहा है, तो इसके पीछे की वजह क्या है? नमस्कार, bihar tak में आपका स्वागत है। तो बिहार में तकरीबन हर रोज किसी न किसी भ्रष्ट अधिकारी के यहां छापेमारी होती है। आज भी स्पेशल विजिलेंस यूनिट के द्वारा ग्रामीण विकास के डिप्टी सेक्रेटरी शैलेंद्र कुमार भारती के यहां छापेमारी चल रही है। छापेमारी अभी चल रही है, बहुत सारा कैश और करीब डेढ़ करोड़ की ज्वेलरी अभी तक बरामद की जा चुकी है। इसी तरह आप देखेंगे कि कल भी परसों भी लगातार छापेमारी की जा रही है, करोड़पति निकल रहे हैं भ्रष्ट अधिकारी। पर क्या कभी आपने सोचा है कि इतनी छापेमारी, इतनी कड़ाई होने के बावजूद भ्रष्टाचार कम होने का नाम क्यों नहीं ले रहा? बिहार में किसी भी नागरिक से आप पूछिए, किसी भी जनता से पूछिए, तो वो यही कहेगा कि बिना पैसे का कोई काम नहीं होता है। तो इसके पीछे की वजह क्या है, इसको समझने की जरूरत है। केवल छापेमारी करना ही पर्याप्त है या कुछ और सरकार को कार्रवाई करनी चाहिए? क्योंकि जितने भी लोग पकड़े जाते हैं, अधिकारी पकड़े जाते हैं भ्रष्टाचार के आरोप में, उन सबकी तो नहीं, लेकिन कुछ उदाहरण ऐसे जरूर हैं कि भ्रष्टाचार करने के बावजूद उन्हें वो सजा नहीं मिलती जिससे अधिकारियों में खौफ पैदा हो सके। और यही कारण है कि भ्रष्टाचार करने वाले अधिकारी भ्रष्टाचार करने से डर नहीं रहे हैं। लाख छापेमारी आप कर लीजिए, लेकिन लाख आप जेल भेज दीजिए, लेकिन फिर भी भ्रष्टाचार जारी है। तो इसके पीछे की वजह यह है कि पैसे में बहुत ताकत है। जिस भ्रष्टाचार, जिस पैसे के लिए उन्हें भ्रष्टाचारी बनना पड़ा, वही पैसा उनको भ्रष्टाचार से मुक्त भी कराता है। पिछले दिनों मैंने चर्चा की थी उत्पाद विभाग के एक उत्पाद अधीक्षक जी जो मोतिहारी में तैनात थे और उन पर स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने छापेमारी की थी। कैश तो नहीं पकड़ा गया, लेकिन संपत्ति काफी पकड़ी गई, जमीन के कागजात काफी मिले। अभी स्पेशल विजिलेंस यूनिट जांच कर ही रही थी कि तब तक उनकी पोस्टिंग हो गई बेगूसराय में, और मीडिया में खबर आने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हुई। अभी तक वो अपने पद पर मौजूद है। इसी तरह से देखिए आप कि बीपीएससी की जो परीक्षा में आरा में जो कदाचार का मामला आया था कुंवर सिंह कॉलेज में, वहां मजिस्ट्रेट के रूप में जो तैनात थे बीडीओ, वो भी एक लाख घूस लेते हुए पकड़े गए, लेकिन 2021 में, 2018 में पकड़े गए, 2021 में फिर उनकी नियुक्ति पोस्टिंग हो जाती है। एक वही वीडियो नहीं है, ऐसे करीब आठ वीडियो के बारे में जानकारी है। वो चाहे पुनपुन के हों, चाहे सिंहवाड़ा दरभंगा के हों, कई जगह के आठ वीडियो ऐसे हैं जो ट्रैप केस में पकड़े गए, जेल गए और उसके बाद उनकी फिर पोस्टिंग हो जाती है। तो क्या फर्क पड़ता है जब अधिकारियों को यह पता है कि निलंबन से मुक्त कराने के लिए बिहार में एक रैकेट चलता है और उस रैकेट के जरिए आप लाख भ्रष्टाचार कर लीजिए, आप निलंबित हो जाइए, आप जेल जाइए, उसके बाद फिर आप पैसे के बल पर अपने पद को पा सकते हैं। प्रतिष्ठा की बात मैं नहीं कर सकता, लेकिन पद को प्राप्त कर सकते हैं। पैसे में बड़ी ताकत है, वो कुछ भी करा सकती है। तो ये निलंबन तोड़ना कौन सी बड़ी बात है? और ऐसा नहीं है, ये सब सरकार के संज्ञान में हो रहा है। वो सरकार जिसका जो लगातार कहती है कि भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस है। अब यही नहीं, आप देखिए कि मगध विश्वविद्यालय के कुलपति राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पर छापेमारी हुई, तमाम सबूत मिले, स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने यह छापेमारी की थी, लेकिन क्या हुआ, अभी तक उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई, उनकी जमानत याचिका रद्द हो चुकी है पटना हाईकोर्ट से। सुशील मोदी कहते हैं कि करीब तीस तीस करोड़ के गबन का मामला है, पिछले छह महीने से वो मेडिकल लीव पर हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं, कोई गिरफ्तारी नहीं। यहां तक कि राज्यपाल के सचिव ने पीसी एक्ट का हवाला देकर यह कहा कि उन पर कार्रवाई करने से पहले सक्षम प्राधिकार से अनुमति लेनी जरूरी है। तब पटना हाईकोर्ट ने उस पर अपना जो मंतव्य दिया है उसमें यह कहा है कि भ्रष्टाचार भ्रष्ट अधिकारियों के लिए ये नहीं है, ये कानून नहीं है। जो अधिकारी भ्रष्ट हैं उस पर यह कानून लागू नहीं होता है, जो 17 ए की बात की जाती है पीसी एक्ट में। तो सब कुछ जब है तो फिर गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है? और कुलपति के खिलाफ एक से एक मामले हैं। उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को, रवि प्रकाश बबलू, जो कि जयप्रकाश विश्वविद्यालय में निगरानी विभाग के द्वारा उन पर केस हुआ था 2010 में, उनका निलंबन मुक्त कराकर अपने यहां उन्होंने मगध विश्वविद्यालय में कुल सचिव बना दिया। मतलब खोज खोज के ऐसे व्यक्ति को लाया गया जो भ्रष्टाचार में माहिर हो, पर कोई कार्रवाई नहीं अभी तक, कोई गिरफ्तारी नहीं। तो जब उच्च शिक्षा में कुलपति, जहां से छात्र निकलते हैं, अपने जीवन जो उनका उनकी शुरुआत होती है सांसारिक जीवन की पढ़ाई के बाद, और वहां वैसे संस्थान में इस तरह के भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, तो विद्यार्थियों का क्या भविष्य होगा। 26 नवंबर को 2021, 26 नवंबर 2021 को स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने 27 लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने की अनुमति कुलाधिपति से मांगी थी, लेकिन अभी तक इस पर कोई अनुमति नहीं मिली है, जिसमें सचिव विजय सिंह और लखनऊ के एक अतुल श्रीवास्तव का भी नाम है, पर अनुमति ही नहीं मिल रही है। एजेंसियां करे तो करे क्या, और एजेंसी अगर पकड़ती भी है, ट्रैप भी करती है, तो फिर उनकी नियुक्ति हो जाती है, जैसा कि मैंने ऊपर बताया। तो आखिर ये भ्रष्टाचार रुकेगा कैसे जब तक कार्रवाई ढंग से नहीं होगी, जब तक अधिकारियों में खौफ पैदा नहीं होगा, तब तक ये भ्रष्टाचार नहीं रुकेगा और जीरो टॉलरेंस एक जुमला बनकर रह जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।